सब्सक्राइब करें हमारे शेनल को और शाथ ही बैल आइकन को प्रेश करके औल शेलेक्ट करने ताकि आपके राश्ची से जुड़ी शभी महत पूर्ण जानकारियां आपको शमे शमे पर मिलती रहें नमस्कार दोस्तों जय मातादीर श्वागत है आपका हमारे इस चैनल में दोस्तों आज शमबाद करने वाले हैं छे मई 2021 गुरुवार के आपके राश्ची फल के बारे में सबसे पहले जिनका भी आश्च बर्थने है या फिर मारेज इनवर्सरी है उन्हें मेरी और शिड हेर शारी शुब कामनाई भगवान विश्णु देप की किरपाशी आप दिन दुगुनी और राज चोगुनी की तरकी पर रहें चलिए हम इस वीडियो में जानेंगे आपकी खुश्यों के साथ साथ ऐसी कौन-कौन सी परिशानिया और कश्टों को लेकर आने वाली है जिसे आ आपके राशी पर क्या असर होगी हम पूरी विश्णार से जानेंगे इस वीडियो में तो आप इस वीडियो को मिश बिल्कुल भी ना करें और शुरू से अंत तक जरूर देखें चिने वीडियो के अंत में काफी अच्छे विचार दिये गए हैं आप जरूर देखिएगा आपको बहुत अच्छा लगेगा तो चलिए विडियो को सुरू करते हैं आज के पंचांगशी आज 6 मई 2021 दिन गुरुवार का है और महीना जो है वो बैशाक कर रहेगा तिथी की बात करें तो कृष्ण पक्ष की दश्मी तिथी बन रही है जो कि यह ठीक दो पहर दो बश कर 10 मिनट तक चलेगा और इसके उप्रांत क्रिष्ण पक्ष की एकादशी तिथी प्रारम हो जाएगी नक्षत्र की बात करें तो शत्विशा नामक नक्षत्र बन रही है जो कि यह ठीक शुबह के 10 बशकर 32 मिनट तक चलेगा और इसके उप्रांत पूरुभाद्र पदा न इंद्र नामक योग बन रही है जो कि यह ठीक शाम के 7 बशकर 21 मिनट तक चलेगा और इसके उप्रांत वैद्रिती नामक योग प्रारम हो जाएगा तो चलिए बात करते हैं सुरी और चंद्रमा का शमे सुरी उदे का शमे शुबह के 5 बशकर 54 मिनट पर और सुरियास्त का को शुबह का शुबह के 26 minutes और चंद्र उदे का शमे खे Member इसके жест जपने योफह हो जह सुरी थी के 6 बशकर 52 minutes पर और सुरैंद्रासित का शुबह क कि मारने पर 49 मिनद तक चलेगा चली बात करते हैं आज का और शुब शमे यानि राहुकाल की बात करें तो यहां दो पहर दो बजे शेले कर ठीक दो पहर तीन बज कर 38 मिनद तक चलेगा याद रखेगा दोस्तों राहुकाल के शमे किसी भी महत्यपूर्ण कारी को आप बिल्कूल भी ना क जिखते इंसान को इंसान धोखा नहीं देता बलकि उसकी वह उम्मिद धोखा देती है जो वह दुश्रों पर रखता है जिन्दगी में चौके लगाने के लिए मौके का इंतिजार मत किजिए खुद मौका बनाईए और चौका लगाईए कुश्पल बुजुर्गों के पा नंबर 1 लोग क्या कहेंगे और दूसरा मुझ्से नहीं होगा नंबर 3 मेरा मोड नहीं है नमबर 4 मेरी किश्मत खराब है नमबर पांश, मेरे पांश टाइम नहीं है, अगर ये पांश बातें अपने दिमाग में लाओगी, तो भविश में भी कभी आप आगे नहीं बढ़ पाओगी, दुनिया में कुछ भी और शंभव नहीं है, हम वो शब कर सकते हैं, जो हम एक सोच सकते हैं, और वो हम सोच सकते जो हम आज तक सोचा नहीं चलिए बात करते हैं अब आपकी डेली राश्य फलकी आप अपने शपने और विश्वास को जाचने की मोड में है हाल ही में हुआ कोई नुक्सान जैसे दादा या दादी किसी की मिर्तियू आपको अकेला या दुखी महसुष करा सकती है हम आपको बताना चाहेंगे अपने आपके लिए शमय निकाले आपके शारिरिक और मानशिक श्वास्त दोनों के प्रति शक्री रहें आपके शितारे बताते यहां शमय महिने के बहतरिन दिन है हम आपको बताना चाहेंगे आप उजजाशे भरपूर होंगे और अपने परिवार के भ तब तक वो और शंभव लगता है अगर आपके करियर और विजनश की बात की जाए अभी आप दान धरम या बिना अपने लाब वाले कामों को करने में अधिक दिल्चस्पी लेंगी हम आपको बताना चाहेंगी आज अपने श्वास्त का ध्यान रखें और फालतू शमे या व अपने घर और काम को अच्छे से संतूलित किया है लेकिन अपने लोगों के साथ समय बिताना नौ भूले आज का दिन आपके लिए महिने का सबसे अच्छा दिन है और इसका मजा ले याद रखें विचार और योजना तब तक शफल नहीं होती है जब तक वा प्रियाश नह अगर उसकी मुश्कराहट लेती है और आप सब कुछ भूलकर उसमें खो जाते हैं हम आपको बताना चाहेंगे अपने साथी पर गर्व करें क्योंकि उससे कारण आपका जीवन खोपशुर और शंगीत मय है धोखा और किसी की जुदाई आपके जीवन में परिवर्तन ले चाहेंगे हम आपको बताना चाहेंगे अगले कुछ दिन आपके सभी खुशी भरे दिनों में से एक है आज आप अत्यधिक उर्जावान और उच्छाहित महसुष करेंगे बस आपको ध्यान दखना है आप खुद को अपने परिवार के करीब पाएंगे प्रेम का इजहार क करने से पीछे नौ रहें दोस्तों अगर इन बातों शी आप शहमत हैं तो विडियोश को अभी लाइक चरूर कर दें और शाथ ही कमेंट बॉक्स में जय विश्नुदेव चरूर लिख दें धन्यवाद आपका दिन शुभू